राजस्थान में मुक्षेमंत्री कौन होगा इसको लेकर सस्पेंस बना हुआ इस बीच वहां से रिजॉर्ट पॉलिटिक्स की बात भी सामने आई है अब आश्पा की विधायक ललित मिडा के पिता और पुर विधायक हिम्राज मिडा ने बड़ा आरुप लगाया है हिम्राज मिडा का कहना है कि पूर वसीम बसुंधार राजे के बेटे और सांसर दुष्रन सिंग ने पांच विधायकों को राजस्थान के एक रिजॉर्ट में रखा है ये रिजोट जैपूर में सिकर रोट पर इस्तित है दावेक मुताबिक वहाँ जालावार के 3 और 12 के 3 विधाय को कोभी रखा गया था धिम्राज मीरा ने बोला कि जब मुझे पता चला कि मेरा बेटा वहाँ पर है तो मैं अपने बेटे को लेने के लिए रिजोट पहुचा वहाँ पर विधायक कमवारलाल ने कहा कि दुश्रन सिंग से बात कराओ तब जाने दूँगा साथ ही उन्हों ने ये भी आरोप लगाए कि कमवारलाल विधायक उन्हें से जगड़े पर उतारू हो गए फिर हमने राजस्तान के प्रभाडी अरुन सिंग और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी और संगठन महामंतरी चिनर शेखर को इस बात की सूश ना दे हम्राज मिर्णा का दावा है कि इसके बाद ये सभी लोग मौके पर पहुँचे और पुलिस बुलाई गई तब वो विधायक और अपने बेटे ललिक मिर्णा को लेकर आप आए का जारा है कि बचे हुए चार विधायकों को वसंद्रा गुट ने फिर से कहीं और पर शिफ्ट कर दिया है तरस्थान में बीजेपी की चीत के बाद से वसंद्रा पेशर पॉलिक्स करती हुई भी दिख रही है हलाकि बुद्वार को सुत्रों से मिली जनकारी का उनुसार विधायकों से मीटिंग के बाद वसंद्रा ने फोन पर बीजेपी का लाकमान से बात की है इसमरों ने साब किया जो पार्टी के अनुशासित आयर करता है वो पार्टी की लाइन से हटकर कभी बाहर नहीं जाए इसके बाद बुद्वार रात को बसंद्रा दिल्ले पहुचकी जहां उनकी ये पिनड़ा से मुलाकात होनी है खबर लिकिराने ते कभी तक मुलाकात हो नहीं पाई है आज मुलाकात हो सकती है तो कोई मिलाकर आरोप ये लग रहे हैं को एक रिजोट में लेजा कर रखा उसके बाद से जब आप हंगामा हुआ तो फिर चार विदायकों को निकाल कर कहीं और जाकर शिप्ट कर जेगे ब मैडम के बेटे दूसन सिंग्जान लेगे थे